नमस्कार, Capital TV Bihar देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ मुस्कान। चुनाव का मौसम आते ही दल बदलू नेताओं की बाढ़ आ जाती है। जिन्हें टिकट मिलने की उम्मीद नहीं होती या जिनका टिकट कटने का खतरा होता है, वे झट पाला बदल लेते हैं। ये स्थिति सिर्फ भाजपा के लिए ही अनुकूल नहीं होती है, बल्कि विरोधी दल भी बहती गंगा में आसानी से हाथ धो लेते हैं। ये अलग बात है कि वर्ष 2014 के बाद विपक्षी दलों के नेताओं को भाजपा ज्यादा आकर्षित करती रही है। देश की प्रमुख विपक्षी पार्टी कांग्रेस के नेता तो ज्यादातर भाजपा का ही रुख करना पसंद करते हैं। बिहार और झारखंड में इस साल होने जा रहे लोकसभा चुनाव के मद्देनजर नेताओं की भागा-भागी तेज हो गई है। बिहार में दल बदल या पाला बदल की कवायद तो उसी समय से शुरू हो गई थी जब जेडीयू नेता नीतीश कुमार ने महागठबंधन का साथ छोड़ एनडीए का साथ पसंद कर लिया था। महागठबंधन का नेतृत्व करने वाले आरजेडी के नेता तेजस्वी यादव ने खेला करने की धमकी दी और इस क्रम में उन्होंने जेडीयू के कुछ विधायकों को पटा भी लिया था। उनकी मंशा थी कि विश्वास मत के दौरान ही नीतीश कुमार को वे अल्पमत में साबित कर देंगे। हालांकि दाव उल्टा पड़ गया, आरजेडी के ही तीन विधायकों ने पाला बदल लिया। प्रहलाद यादव, नीलम सिंह और चेतन आनंद कार्रवाई शुरू होने के पहले ही एनडीए खेमे में जाकर बैठ गए थे। दूसरा मौका उसी सत्र में आया जब विपक्षी गठबंधन के दोनों प्रमुख दलों आरजेडी और कांग्रेस के तीन और विधायक एनडीए खेमे में चले गए। आरजेडी विधायक संगीता कुमारी, कांग्रेस विधायक मुरारी गौतम और सिद्धार्थ सौरभ ने बीजेपी के प्रति अपनी निष्ठा का इजहार कर दिया। वे सत्तारूढ़ एनडीए खेमे में जाकर बैठ गए। जिन विधायकों ने पाला बदला उनकी एनडीए के प्रति निष्ठा कितनी थी, ये इसी से साफ है कि आरजेडी विधायक चेतन आनंद की मां और पूर्व सांसद आनंद मोहन की पत्नी लवली आनंद को जेडीयू ने शिवहर से टिकट देने के वादे के साथ जेडीयू ज्वाइन करा दी। अभी ये चर्चा गर्म ही थी कि जन अधिकार पार्टी यानी जाप के सुप्रीमो पूर्व सांसद पप्पू यादव ने अपनी पार्टी का विलय कांग्रेस में कर दिया। वे अपने बेटे सार्थक रंजन के साथ कांग्रेस के साथ हो गए। उन्होंने पूर्णिया से टिकट का आश्वासन मिला, जहां पाला बदलने से पहले ही उन्होंने प्रणाम पूर्णिया अभियान शुरू कर दिया था। प्रसंगवश ये जिक्र जरूरी है कि पप्पू यादव की पत्नी रंजीता रंजन पहले से ही कांग्रेस में है। अभी वे राज्यसभा की सदस्य हैं। पप्पू यादव को कांग्रेस में शामिल करने का निर्णय कांग्रेस आलाकमान का था, जबकि प्रदेश इकाई के नेता इससे नाखुश बताए जा रहे थे। कहा जाता है कि लालू प्रसाद के कहने पर कांग्रेस ने पप्पू यादव को कांग्रेस में शामिल करने का निर्णय लिया। इस बात में इसलिए दम दिखता है कि कांग्रेस में शामिल होने के पहले उन्होंने आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से मिलकर आशीर्वाद लिया था। गीता व सीता भाजपा की हो गई, इसका मतलब क्या?
झारखंड की बात करें तो भाजपा ने राज्य के सत्तारूढ़ गठबंधन में शामिल कांग्रेस और झारखंड मुक्ति मोर्चा के दो कदावार नेताओं को अपने पाले में कर लिया है। सबसे पहले झारखंड के पूर्व सीएम मधु कोड़ा की पत्नी और सिंह भूमि की कांग्रेस सांसद गीता कोड़ा ने भाजपा का झंडा उठाया। उनके साथ मधु कोड़ा ने भी भाजपा की सदस्यता ले ली। गीता कोड़ा की ताकत का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि वर्ष 2019 में नरेंद्र मोदी की लहर के बावजूद झारखंड से विपक्षी दलों के जो दो लोग सांसद चुने गए, उनमें गीता कोड़ा भी थी। दूसरी सांसद झामुमो के विजय हंसदा थे, जिन्होंने 2014 और 2019 में लगातार राजमहल से चुनाव जीता था। भाजपा को दूसरी कामयाबी झारखंड मुक्ति मोर्चा के संस्थापक शिबू सोरेन के घराने में सेंधमारी में मिली, जब उनकी बड़ी बहू और जामा से तीसरी बार विधायक बनी सीता सोरेन ने बेटियों के साथ भाजपा का झंडा थाम लिया। अब हम आपको बताते हैं, बीजेपी की नजर काफी पैनी है। झारखंड में भाजपा के विपक्षी नेताओं पर अब भी नजर गड़ी हुई है। धनबाद लोकसभा क्षेत्र के तहत आने वाले झरिया विधानसभा क्षेत्र से विधायक पूर्णिमा नीरज सिंह पर भाजपा ने नजरें गड़ा दी हैं। भाजपा ने झारखंड की कुल 14 से 12 लोकसभा क्षेत्रों के लिए उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। गिरिडीह, चतरा और धनबाद के लिए उम्मीदवारों का ऐलान अभी बाकी है। गिरिडीह में उम्मीदवार न देने का कारण यह है कि वहां से आजसू पार्टी के चंद्र प्रकाश चौधरी सांसद हैं। वहां से भाजपा ने अपना प्रत्याशी नहीं दिया तो इसका अर्थ साफ है कि आजसू पार्टी का ही कोई उम्मीदवार होगा। पूरी संभावना यही है कि आजसू चंद्र प्रकाश चौधरी को ही रिपीट करेगी। धनबाद भाजपा की सिटिंग सीट है। पीएन सिंह लगातार वहां से तीन बार सांसद रहे हैं और 2019 में उन्होंने रिकॉर्ड मतों से जीत भी हासिल की थी। अधिक उम्र के कारण उनका टिकट कटना तय माना जा रहा है। ऐसी स्थिति में भाजपा किसी ऐसे चेहरे की तलाश में है जिसके जीतने की संभावना पूरी हो। कांग्रेस के विधायक पूर्णिमा नीरज सिंह पर भाजपा की नजर है। मीडिया रिपोर्ट्स के इसकी चर्चाएं भी हो रही हैं, लेकिन पूर्णिमा ने कभी उन खबरों को खारिज नहीं किया। जेएमएम छोड़ने वाली विधायक सीता सोरेन को भाजपा दुमका से उम्मीदवार बनाने की तैयारी में है। ऐसा हुआ तो शिबू सोरेन को हराकर संसद जाने वाले सुनील सोरेन खाली हाथ रह जाएंगे। इससे उनके समर्थकों में नाराजगी भी है। जेएमएम दुमका से जमीन घोटाले में गिरफ्तार पूर्व सीएम हेमंत सोरेन को उम्मीदवार बनाने पर विचार कर रहा है। ऐसा होने पर दुमका में मुकाबला रोचक हो जाएगा। दुमका से भाजपा के सांसद सुनील सोरेन ने पिछली बार पचास हजार से कम वोटों से जीत हासिल की थी। चर्चा तो ये भी है कि भाजपा अभी कांग्रेस और जेएमएम के कुछ और विधायकों के पार्टी छोड़ने की संभावनाएं तलाश रही है। अगर ऐसा हुआ तो भाजपा को अपनी पूर्व घोषित उम्मीदवारों की सूची में तब्दीली करनी पड़ सकती है। आज की खबर में बस इतना ही। देखते रहिए Capital TV Bihar. धन्यवाद।